गुद मॉर्निंग तो एवरीवन तो आध्या पाथ चैप्टर नंबर टू एविए से चैप्टर नंबर टू ओधी बैक एक्सरसाइज करांगे पेज नंबर 12 ठीक है सो लेट्स साट दा वीडियो फर्स्टी हैगा आंसर इन वन वर्ड मतलब एक शब देवेच आपा उत्तर देना है ठीक है विच पार्ट्स आप यूर बाड़ी हेल्प यू मतलब निचे आपन सु आप्शन से तिया नहां ठीक है कुशन पुट किते गया आपाना दे आंसर देने है ठीक है तो कैच बाल मतलब आप यूरी बाला का दना कैच कर देना गेंदा ठीक है हैंड से दीक हिए है band से नाल मतलब हत दीक है नेक्स उयगा तूरन लेगस एन फीट आप आप अपर का देका देना हम लतना के पैरा देना ठीक है भी स्टेंड क्लोने का दाए ना पां लेगस देना हम ठीक है नेक्स्ट रेगा फिलिंग दा मिसिंग लेटर्स मतलब मिसिंग लेटर्स आपन देते हो ये ठीक है अपन फिल कर लेना ठीक है I have ten fingers on my hand मतलब मेरे हत्थां दे तास्वंग लिए ठीक है I have lots of hair on my head मतलब मेरे सिर्द्य उपर बहुत सारे वाल है I can kick the ball with my foot मतलब मैं अपने पैर देनाल पैरा देनाल बॉल नूँ kick कर दे ठीक है My legs help me to run fast मतलब मेरे पैरा लेक्स लगता है ठीक है वो किया मैंनू तेज़ पर जन्द्य वेचे साहिता कर दे ठीक है नेक्स रेगा Each finger has a name Let us see how well you know them मतलब तुसी देखोगे अपनी जडी फिंगर चाहा ठीक है हाथ निया उंगला हुं दिया है एना दे नाम हुं दिया ठीक है पहला है थम मतलब अंगूठा ठीक है four finger we all know four finger नो आपपा index finger भी कहने ठीक है index finger भी कहने आपा ठीक है next रेगा middle finger ठीक है सब्तों जडी लंबी उंगल उन दिया center वाली उन्हों आपा middle finger कहने ठीक है next रेगा ring finger ठीक है next रेगा little finger सब्तों जडी छोटी इंगली नों आपा little finger कहने ठीक है निच्चे आपानों छोटी एक पोएम दिती होई है ठीक है एक उसी की है लर्न करनी ठीक है एक्षन से नाल ठीक है ठाइंक यू